नमस्कार एक और integral देखता आप इसमें हम्ने जो तीन special integral पर जा था उसका application x2哎2 क्ल hoe एक सक् topl Evisión म्हाइनस एक सक्क्वार चार माइनिस एक स्क्वाइर और एक स्क्वाइर अगचर माइने इस्के यह फोर तो बाहर आ जाएगा टू के फॉर्म में यह एक्स स्क्वेर प्लस थ्री बाई टू का स्क्वेर कौन सा फॉर्म आ गया अंडरूट एक्स्क्वेर प्लस ए स्क्वेर क्या होता है वो इंटिग्रल अंडरूट एक्स्क्वेर प्लस ए स्क्वेर माइनेस का चेक्कार तो नहीं है इसमें वो है रीक्स्क्वेर बाई स्कॉर्ण मामें होता है तो यह होता है एक्स बाई 2 अंडरूट एक्स square plus a square ठीक है प्लस a square by 2 log of x plus under root x square plus a square plus a constant चलिए इसको use करते हैं तो यह वाला इंटेग्रल क्या हो जाएगा तू तो बाहर है अंदर हमारे पास एक्स बाइट तू जो भी है रूट के अंदर अब यह चीज को आप उपर वाले से इक्क वेट नहीं केजीए क्योंकि ऊपर में वो टू अंदर था hm हमने उसे बाहर कर दिया है तो इसको ऐसे लिखते है एक स्कूर plus 9 by 4 plus a square by 2 a square है 9 by 4 9 by 4 by 2 will be 9 by 8 log of x plus x square plus 9 by 4 plus a constant ठीक है तो यह चल सकता है वैसे अगर आप चाहे तो और simplify कर सकते है इसको 2 को अंदर ले जाए तो x under root अब यह हो जाएगा 4x square plus 9 by 4 ठीक है तो 1 by 4 का root लेंगे तो again 1 by 2 बाहर आ जाएगा यह हो जाएगा 4x square plus 9 यहां देखे तो 9 by 8 ठीक है log of अच्छा 9 by 8 के साथ 2 भी तो multiply हो तो यह 9 by 4 बन जाएगा log of x plus अगर आप चाहे तो इसको ऐसे ही रहने दे वरना वही काम करें 4x square plus 9 by 4 था तो आप बाहर आ जाएगा क्योंकि याद तो ऐसे भी होगे confusion ने कि कब minus a square by 2 होगा कब तीसरा formula यूज होगा sign inverse वाला तो वह जैसे जैसे हम problems करेंगे अपने आप clear हो जाएगा कि कि अवार बाहर यूज होके अवार वार में हो